Good morning friends, welcome back to my new blog. कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो ये करिए टाइम साढ़े आठ पौने नौ का टाइम होगा। बच्चे स्कूल जा चुके हैं, ब्रेकफास्ट सबका हो चुका है। तो इसके बाद जो cleaning का काम है वो मैं शुरू कर दी हूँ। तो सबसे पहले जो कपड़े इधर उधर पड़े हुए हैं तो उनको फोल्ड करके रख के आई हूँ मतलब अंदर वाले रूम में। बिस्तर ठीक कर दिया, सोफ़ा ठीक कर दिया। अभी थोड़ा सा यहाँ पास टीवी यूनिट के पास ठीक कर देती हूँ और जो सामान है मतलब अंदर रख देती हूँ, बाहर की चीज़ें ना दिखें। और गाना चला के रखी हूँ साथ ही साथ, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। और टीवी मतलब कि आप अपना काम करते रहो, गाना चलते रहें। इसके बाद फिर बच्चों के रूम में आ गई तो उसको बेड, बच्चों का बेड ठीक करी और उनका टेबल भी ठीक करी हूँ। इसके बाद अब झाड़ू लगाने मतलब शुरू कर दी हूँ। तो सबसे पहले झाड़ू लगा लेती हूँ और यहाँ पास एक झूला टाइप से है जो मैंने खुद बनाया था जब हम लोग आर्मी क्वार्टर में रहते थे, तो मतलब टेडी टांगने के लिए है। तो मैं किसी दिन आप लोगों को पास से दिखाऊंगी, अभी दूर से तो समझ में भी नहीं आ रहा होगा, तो फिर पास से ही दिखाऊंगी। इसके बाद बच्चों के रूम से झाड़ू लगाते हॉल में आ गई हूँ। तो हॉल में पहले इधर से इतना ज़्यादा, जैसे कि आप लोग बाहर देख सकते हैं ये रेत है, वो मतलब कितना भी कर लो, कितने भी पोंछे रख दो बाहर, रेत आ ही जाती है। अब दो तीन बार झाड़ू लगाना ही लगाना पड़ता है। तो सुबह एक बार थोड़ा सा अच्छे से लगाना पड़ता है, पूरे हर हर चीज़ हटा हटा के, नहीं तो कहीं ना कोई गंदा रह ही जाता है। बाकी कि आप फिर दिन में एक दो बार लगाते सीधे सीधे मार देती हूँ मैं, सब चीज़ें हटा के नहीं। पर सुबह का जो झाड़ू है ना, अच्छे से अगर लग जाए तो फिर घर साफ़ दिखता है। तो चलिए फटाफट मैं पहले झाड़ू लगा लेती हूँ और इसके बाद फिर झाड़ू पोछा करी और बर्तन धुली। इसके बाद से मैं अब नहा के आ गई हूँ, दोपहर का टाइम है, तो करीब साढ़े बारह पौने एक का टाइम होगा। तो यहाँ पास मैं दाल बनने के लिए रख रही हूँ, दाल रख रही हूँ मसूर की जो खड़ी वाली दाल आती है ना, उसको बनने के लिए रख रही हूँ अभी। और इस टाइम तक बच्चे भी आ गए थे और काम करते करते ना मुझे लेट हो गया था नहाने के लिए। और थोड़े बहुत कपड़े भी थे जो हाथ से धुले थे और बाकी के बड़े वाले कपड़े रखे हुए हैं। तो यहाँ पास मैंने दाल बनने के लिए रख दिया है और मयंक आ गए थे बच्चे जैसे स्कूल से, तो इनको खाना भी चाहिए था। तो सुबह का जो ब्रेकफास्ट रखा हुआ था रोटी और सब्ज़ी, तो उसको दे दी हूँ। और जैसे कि आप देख रहे हो खाने के लिए नाटक में लगा हुआ कि जल्दी खाना मिले तो मैं यहाँ से जाऊँ। और बच्चों को मैंने खाना दे दिया। अब मैं बना रही हूँ बड़ी। तो दाल पहले ही पीस के इन्होंने रख दी थी, तो अब मैं बना लेती हूँ। और दाल कल की ही फुल मतलब फुलाई हुई है और उसको मैं कल शाम को बनाना था, मतलब जब शाम निकल गई उस तब बनाना था। तो फिर रात में ना बड़े की दाल नुकसान भी करती है, कहते हैं ना ठंडी होती है इसकी दाल। तो अब मैं सुबह दोपहर में ही बना रही हूँ। और क्या था, दही भी नहीं था, खासकर घर का दही भी ख़त्म हो गया था, तो जिसकी वजह से मैं बनाई भी नहीं थी। तो अब चलिए बना लेती हूँ।
हेलो फ्रेंड्स, तो अभी टाइम हो चुके हैं, एक बज गए हैं और मैंने रख दिया दाल बनने के लिए। तो दाल आज बन रही है मसूर की खड़ी दाल। तो चलिए दाल मैं बना के लिए रखा हूँ और बनाना है बड़े। तो दाल उसकी पिसर गई है और तेल भी डाल के आई हूँ कढ़ाई में और मैं नहा लिया है। आज थोड़ा सा लेट हो गई थी नहाते और बच्चे भी आ गए हैं क्योंकि आज हाफ़ डे था लास्ट, तो बच्चे भी आ गए हैं क्योंकि आज शनिवार है और महीने का लास्ट दिन है। तो कल मगर आज पिकल संडे हो जाएगा तो आज लास्ट दिन के छुट्टी कर दिए हैं। और तो चलिए चलते हैं बड़े बनाने के लिए। और आज साड़ी पहन के रखी है, मेरी साड़ी बहुत पुरानी हो गई, करीब बताऊँ तो छः सात साल के पुरानी हो गई है। तो ब्लाउज इसकी नहीं है, इसकी ब्लाउज़ जो है ना थोड़ा सा टाइट होती है तो मैं नहीं पहनी हूँ, दूसरी पहन ली हूँ हाफ स्लीव की, और उसकी फुल है। तो चलिए बड़े बनाते हैं और दाल चावल और बड़े आज के खाने में दोपहर में बस यही है।
तो इस रूम में मैं आई थी क्लचर लेने, क्योंकि बाल बांधने के लिए खाना बनाना था। तो थोड़ा मैंने सोचा चलो आप लोगों से थोड़ा सा बात ही कर लेती हूँ। तो यहाँ पर सरसों का तेल मैंने यूज़ किया है बड़े बनाने के लिए। थोड़ा सा हींग पानी में डाल देंगे क्योंकि ठंडी का टाइम है तो नुकसान ना करें बड़े, तो थोड़ा सा हींग गर्म होती है ना, तो इसीलिए। तो यहाँ पास दाल अच्छे से फेंट ली हूँ और जब अच्छे से दाल फिट जाती है ना तो बड़े बहुत अच्छे से बनते, फूलते बहुत जल्दी है। ऐसे पानी में हम डाल देते हैं ना तो तुरंत फूल जाते, बहुत टाइम नहीं लगता। और मैं छोटे-छोटे ही बड़े बनाऊँगी, बड़े-बड़े नहीं, क्योंकि छोटे ही मैं बनाती हूँ, बच्चों को भी पसंद आते हैं और दही में ना फुलाते भी बनते हैं। तो जो ही हींग वाला पानी है ना उसको हाथ में मैं लगा लेती हूँ बार बार, ताकि थोड़ा सा ना हींग का जो है उसमें चला जाए और ठंडा ना, मतलब नुकसान ना करे किसी को भी। तो चलिए फटाफट बड़े बना लेती हूँ। एक साइड दाल भी रखी है बनने के लिए, तो, तो सब मतलब खाना दो बजे तक में आराम से पूरा खाना बन जाएगा। और कुछ छोटे-छोटे जैसे जैसे कि देख सकते हो, क्योंकि मंकू को पसंद आते हैं ना ये जो गोल गोल वाले होते हैं ना, क्योंकि बच्चों का होता है ना इंटरेस्ट लेके कोई भी चीज़ खाते हैं, थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से बनाओ। ज़रूरी नहीं कि आप बड़े गोल ही बनाओ, मतलब जैसे छोटे बड़े ही बनाओ, आप उसको शेप चेंज भी कर सकते हो बच्चों के अनुसार, बच्चों को जैसे पसंद आए वैसे बना सकते हैं। और एक साइड मैंने अभी रख दिया है दाल, सॉरी चावल बनने के लिए, दाल मैंने निकाल लिया है पतीले में। और जैसे ही बड़े बन जाएंगे तो दाल में मैं तड़का लगा दूँगी।
तो यहाँ पास बड़े बन चुके हैं, ये लेके गए थे मतलब बड़े मैं बना दी थी और दही के साथ इन्होंने रेडी कर दिया है। और ये दाल बन चुकी है और जैसे दिखा थोड़े से बड़े रह गए हैं, दाल का तड़का लग गया है, बस ये लास्ट है। इसके बाद दाल में तड़का लगाना, चावल जैसे कि मैंने बताया कि बनने के लिए रख ही दिया है। और इन्होंने अपना और जो मिर्ची जो भी डाल के ना रेडी करते हैं दही के साथ तो रेडी करके रख दिए हैं। अब चलिए दाल में पलटा तड़का लगा देते हैं। तो इसमें मैं डाल दी हूँ दो चम्मच के करीब घी और वही थोड़े से गरम मसाले, ज़्यादा कुछ नहीं, जीरा, हींग और इससे मैं तड़का लगा देती हूँ जैसे कि हमेशा लगाती हूँ। इसके बाद अदरक, लहसुन और मिर्च बारीक कट करके रखी थी। इसके बाद प्याज और प्याज को अच्छे से पका लेना और घी में ना बहुत जल्दी प्याज पकती है क्योंकि घी का जो हीट होती है ना तेल से ज़्यादा होती है। और तो फटाफट पका लेते हैं और टमाटर भी मैंने कट करके रख लिया है। साथ ही साथ जो डिब्बे हैं सबको ऊपर टांग देते हैं। प्लेटफॉर्म खाली करना है क्योंकि खाना लगाना है। बड़े जो रखे हुए हैं वो कल काम आ जाएंगे, बाकी के आज ही मैंने फुला दिए हैं क्योंकि बच्चे कुछ खाली भी खाते रहते हैं बिना मतलब फुलाए हुए। और प्याज पक चुकी है, इसमें मैंने डाल दिया टमाटर, इसको भी अच्छे से पका लेना। थोड़ा सा गरम मसाला डालूँगी और कोई मसाला नहीं। तो चलिए दाल में तड़का लगाते हैं फट से जल्दी से। और इसके बाद चावल जैसे कि बन ही गया है, बस चावल दाल और साथ में हो गए बड़े आज के खाने में। इसे बताया कि मैं थोड़ा सा ही गरम मसाला डालूँगी, ज़्यादा नहीं, क्योंकि ऑलरेडी घी है तो ज़्यादा मसाला डालने की ज़रूरत है नहीं। तो दाल बन के रेडी हो चुकी है। इसके बाद खाना पीना सबका हो चुका है, बर्तन इकट्ठा करके मैंने सिंक में रख दिए हैं। जो ये डिब्बे उब्बे पूरे खाने पीने बनाते समय सब नीचे आ गए थे, तो कुछ टांग दिया था, कुछ साइड में मैंने कर दिया था। अब सब बना के पहले रख देती हूँ और जो डिब्बे पीछे हो गए मिल नहीं रहे थे ना, तो बेलन से मैं आगे कर करके निकाल रही थी।
फ्रेंड्स तो अभी शाम के बज चुके हैं साढ़े पाँच, ये थोड़ा बहुत चार पाँच मिनट दस मिनट ज़्यादा भी होंगे। और अभी हम लोग छत में आए हैं, चाय लेके आई थी तो चाय मैंने पी लिया है और शाम का टाइम हो चुका है। अभी थोड़ा सा खाली टाइम था तो इसलिए छत में आ गई हूँ। और फिर इसके बाद चलते हैं तो वही खाना पीना फिर वही शाम वाला काम होगा। तो मैं थोड़ा सा आप लोगों को इधर का एरिया दिखा रही थी। तो इधर पूरे घर बन रहे हैं, बहुत सारे लोग रहते भी हैं और जो घर रेडी हो गए ना उन घर में सब लोग रह रहे हैं, बाकी के घर अभी बनने वाले हैं। अब क्या है ना कि हल्की हल्की ठंडियाँ शुरू हो चुकी हैं। शाम सुबह लगती है, स्वेटर पहनने लायक तो नहीं है पर आप एक स्टॉल ले लो तो उतने में काम हो जाता है। और अभी अब बच्चों के विंटर ड्रेस शुरू भी हो चुके हैं क्योंकि ठंडियाँ बच्चों के लिए पड़ती है क्योंकि बच्चों को बाहर जाना पड़ता है। हम घर में रहते हैं तो इतना ज़्यादा वो नहीं है घर वालों को। और तो चलिए थोड़ी देर बाद मैं मिलती हूँ आप लोगों से।
और इसके बाद फिर से kitchen में आ गई हूँ। हम लेडीज़ों का ना आधा टाइम मतलब दिन के आधा टाइम पूरा निकल जाता है kitchen में ही। तो भिंडी यहाँ पास धुल के रख रख गए मतलब रख दिए थे उन्होंने। पहले ही मैं कुछ काम कर रही थी, कपड़े फोल्ड कर रही थी। तो भिंडी मैं निकाल के फ्रिज से बाहर रख दी थी, फिर उन्होंने धुलाई करके रख दी थी पोछा में ताकि सूख जाए। अब फिर मैं अब आ गई kitchen में तो मैं सबसे पहले भिंडी कट कर लेती हूँ। और अच्छे से सूख चुकी थी, क्योंकि मैं क्या है कि सूखी भिंडी में थोड़ा सा अच्छी बनती है, चिपचिपी नहीं होती। और बनाने ही लौकी वाली दाल तो थोड़ा सा लौकी भी रखी हुई थी तो उसको भी कट कर लेती हूँ। सब्ज़ी मैंने पूरी एक साथ कट कर लेती हूँ, पहले आटा मैंने लगा के रख दिया है, जैसे कि आप लोग देख ही सकते हैं। और पहले सब्ज़ी पूरी कट कर लेते हैं, पहले लौकी कट कर लिया, भिंडी कर लिया। अब इसके साथ में जो लहसुन, मिर्च, अदरक, प्याज है ना, ये सब सब चीज़ें दोनों की चीज़ों के लिए एक साथ ही कट कर लूँगी। तो यहाँ पास दाल बन चुकी है और सब्ज़ी भी बन चुकी है। और चलिए फटाफट रोटी बनाते हैं। एक साइड पूरा खाना मैंने रख दिया है और रोटियाँ बनाती जाऊँगी, पर ही सबको खाना सर्व करती जाएगी। तो थोड़ा सा हेल्प भी हो जाती है और बच्चों का भी काम हो जाता है कि थोड़ा सा उनको भी काम करना चाहिए, जैसे मैंने कल की वीडियो में बोला था। तो थोड़ा सा मेरी अगर हेल्प हो जाती है तो सही है और मैं रोटी बनाती जाऊँगी, सबको खाना देती जाऊँगी। दूध रख दिया है गर्म करने के लिए, क्योंकि दूध भी देना है सबको। थोड़ा सा आदत नहीं है ना साड़ी पहनने की, सूट पहनती हूँ डे हमेशा तो थोड़ा सा ना कभी साड़ी पहन लो तो, तो मतलब थोड़ा सा प्रॉब्लम होती है, उतना ज़्यादा तो नहीं क्योंकि हमारी आदत पड़ी है पहले से ही, हम लोग से गाँव में रहती थी तो आदत पड़ी है साड़ी की, पर इतनी ज़्यादा थोड़ा सा बीच में छूट गई थी। पर अब मैं पहनती हूँ, जब से अभी यहाँ Jabalpur में आ गई ना तब से बीच बीच में साड़ी पहनती रहती हूँ, नहीं तो जैसे बाहर थी, जैसे मेरठ हो गया, जालंधर, इन सब चीज़ों में साड़ी कब पहनती जब यूनिट जाना होता है वेलफेयर के लिए। हमारे यहाँ भी जब आर्मी में जो होंगे उनको पता होगा कि लेडीज़ों का भी वेलफेयर होता है मंथली, तो जाते थे तब मैं साड़ी पहनती थी, बाकी की साड़ी नहीं पहनते थे। पर अभी यहाँ घर के पास में है तो कोई ना कोई गांव से आता ही रहता, घर से भी अपने घर आते हैं सब लोग, तो बीच बीच में साड़ी पहनती रहती हूँ। इसके बाद मैंने मतलब बर्तन इकट्ठा करके रख दिए हैं और kitchen पूरा क्लीन हो चुका, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं सब पूरा प्लेटफार्म। और फटाफट अब बर्तन धो लेते हैं, थोड़ा सा बच्चों को कुछ मीठा देना है यहाँ पास जैसे, तो यहाँ पास बच्चों को दे देती हूँ, रखे हुए थे रसगुल्ले, तो दिवाली के ही हैं रखे हुए हैं, तो निकाल के सबको पहले मैं दे देती हूँ, बाकी के फ्रिज में रख दूँगी, नहीं तो बाहर ख़राब हो जाएंगे।
और तो चलिए फटाफट मैं बर्तन साफ़ कर लेती हूँ। बर्तन छोटे बड़े चाय साय के सबके थे तो ना थोड़ा सा ज़्यादा हो गए हैं। तो चलिए कोई बात नहीं, ज़्यादा नहीं, कम से कम पंद्रह से बीस मिनट लगते हैं बर्तन में, कितने भी बर्तन हो, मुश्किल होगा तो बीस मिनट, इससे ज़्यादा बर्तनों में नहीं लगते टाइम। वो हम ढेर खा जाएँ, बेशक कि हम अभी नहीं सुबह धो लेंगे, सुबह फिर बहुत टाइम ज़्यादा हो जाता है, रात में ही अगर बर्तन धो लिए जाएँ तो सही है, ठंडी में तो ख़ासकर। और खाना पीना, खाना बर्तन धोना सब काम करने मतलब करते करते ज़्यादा टाइम दस बजे आज मैं पूरा फुर्सत हो गई थी खाना पीना बना के, खा के, बर्तन साफ़ करके, kitchen साफ़ करके, मतलब पूरा काम दस बजे मेरा पूरा रात का कंप्लीट हो गया था। और अब थोड़े से और बर्तन जो छोटे वाले मैंने साफ़ कर लिए, बड़े वाले रह गए थाली ओली, तो उनको भी कंप्लीट कर लेती हूँ। और खाना बनाने का सब्ज़ी का हो गया, बच्चों का हो गया, सबका, तो थोड़े से ना बर्तन हो ही जाते हैं डेली के डेली। और ठंडी भी पड़ने लगी है, जैसे कि मैंने पहले भी बोला। तो चलिए, तो डेली का काम है हम औरतों का, तो चलिए कोई बात नहीं। इस वीडियो को यहीं पास मैं ख़त्म भी करूँगी। कैसी लगी आप लोगों को मेरी आज की वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक, साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।